हाय दोस्तों, इट्स मी Barbie. ये है मेरी 5000 सब्सक्राइबर स्पेशल व्लॉग। तो मेरी प्यारी सब्सक्राइबर्स और फैंस की रिक्वेस्ट थी कि मैं होम टूर करूं, और क्योंकि आज संडे है, मैं हूं अपने हॉलिडे होम में, तो मैं आपको दूंगी अपनी हॉलिडे होम की टूर। जब भी कोई वीकेंड हो या फिर हॉलिडेज हो तो स्किपर और मैं यहाँ आ जाते हैं, पोल्यूशन और सिटी के शोर से बहुत दूर। यहाँ पे हमें बहुत सुकून मिलती है क्योंकि ये घर है बिल्कुल कुदरत के बीचों बीच। ये हॉलिडे हाउस मेरी नानी की थी, लेकिन अब उन्होंने मुझे दे दी। कभी-कभी स्टेसी और चेल्सी भी मेरे साथ आ जाते हैं यहाँ पे, और कभी-कभी तो केन, टेरेसा, टिया सब आ जाते हैं यहाँ पे पार्टी करने। तो चलिए दिखाती हूँ मैं। बाहर से शुरू करते हैं। ये घर के साइड पे है एक बर्ड बाथ, क्योंकि ये घर बहुत पुराना है तो ये सारी चीजें हैं इसमें। मुझे ये बर्ड बाथ बहुत पसंद है। बहुत सारे अनोखे बर्ड्स आते हैं यहाँ पे बात करने और पानी पीने के लिए। अब चलिए अंदर दिखाती हूँ घर। ये घर बहुत पुराना है लेकिन फिर भी मुझे पसंद है। ये घर में इतने सारे बड़े-बड़े खिड़की है कि अंदर बहुत हवा चलती है और अच्छी सी धूप भी आती है। ये है हाउस नंबर 159। अब चलिए ये प्यारा सा वाइट गेट खोलते हैं और अंदर चलते हैं। तो अंदर आते ही आप हमारे kitchen देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हमारे kitchen देखें। तो जैसे कि आप समझ ही गए होंगे, ये पूरी की पूरी ब्लू और वाइट हाउस है। ये मेरी नानी की फेवरेट कलर थी, तो इसलिए मैंने भी ये मैचिंग वाली ड्रेस पहन ली व्लॉग के लिए। <laughs> तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक फ्रिज है जो कि पूरी की पूरी ब्लू है। पुरानी है लेकिन बहुत अच्छा काम करती है। ये एक कन्वेक्शन ओवन है और इसमें एक सीक्रेट बेक हो रही है और वो मैं आपको दिखाऊंगी वीडियो की एंड में। और ये हमारा प्यारा सा छोटा सा स्टोव है और वो रहा हमारी मिक्सी और ये एक टी पॉट है। ये देखिए हमारी प्यारी सी मिक्सी, अच्छी है ना। और ये kitchen सिंक, ओ ओ गॉड, इसमें तो डर्टी प्लेट है, जरूर स्किपर की काम होगी। कल का डिनर प्लेट अब तक वॉश नहीं किया, अभी उसकी खबर लेती हूँ। स्किपर, स्किपर, तुमने अपनी डर्टी प्लेट वॉश नहीं की। <laughs> लगता है अब तक उठी नहीं स्किपर। देखो तो टाइम क्या हुई है। ओह माय गुडनेस, 8:20 और फिर भी नहीं उठी स्किपर। चलो वो कल की फैशन शो से बहुत थक गई होगी। तो चलिए हम तो आगे बढ़ते हैं। ये एक पुराना सा लैंडलाइन है जो कोई यूज नहीं करता, लेकिन मुझे तो पुरानी चीजें अच्छे लगते हैं तो मैंने ये निकाला नहीं यहाँ से।
देखिए तो कितनी प्यारी है ये। अब चलिए देखते हैं फ्रिज के अंदर क्या है। ये मैंने खोल दी फ्रिज। हाँ, और ये देखिए, हम जब हॉलिडे होम आते हैं तो ज़्यादा कुकिंग नहीं करते क्योंकि हम यहाँ पे रिलैक्स करने आते हैं, तो इसलिए बहुत सारे रेडी टू ईट चीज़ें लाते हैं हम और यहाँ पे स्टोर करते हैं। ये देखिए आइसक्रीम है, केक है, जैम है, बटर, चीज़ सब है सब। और आ, नीचे क्या है? ओ या पीनट बटर, फ्रूट टाट है। ओ yummy, I love fruit tart. मुझे तो खाने की मन हो रही है। ये स्किपर की मनपसंद ऑरेंज जूस है और ये कल की रेस्टोरेंट की टेक आउट बॉक्स है। और यहाँ पे है एक पानी की बोतल और ये टाको है कल की। तो बस वो है हमारी फ्रिज की स्टॉक। स्किपर और मेरे पसंद के चीज़ें सब है इसमें। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं टूर में। अब मैं आपको दिखाऊंगी कुछ खास, मेरे साथ आइए। और ये देखिए यहाँ पे एक सुंदर सी सीक्रेट डोर है, चलिए दिखाती हूँ। इससे ऐसे ओपन कर सकते हैं और फिर पीछे के गार्डन में जा सकते हैं। अच्छी है ना? <laughs> तो ये बंद कर दी मैंने। अब मैं कुछ मैजिकल दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है एक foldable बेंच और यहाँ ऊपर है एक foldable टेबल। ये देखिए, ये ऐसे खोल दिए हमने तो टेबल बन जाती है और ये बन गई हमारी डाइनिंग टेबल। तो ये एक छोटा सा compact house है, तो यहाँ पे सब foldable और convertible है। मैं रोज सुबह यहाँ पे बैठ के चाय पीती हूँ और बाहर के बर्ड्स देखती हूँ। लेकिन एक बात है, जब भी मैं हॉलिडे होम आऊँ तो मेरी सेहत बहुत अच्छी हो जाती है। तो डाइनिंग टेबल के ठीक ऑपोजिट यहाँ पे एक मैंटल है हमारी, जिसके ऊपर एक हॉलिडे वाली पेंटिंग है क्योंकि ये हॉलिडे हाउस है। और नीचे है एक फायरप्लेस। विंटर्स में तो इसके बिना काम नहीं चलता हमारा। और kitchen में एक चीज़ दिखाना तो भूल ही गए मैं, और वो है मेरी बेकिंग स्टेशन। ये है मेरी बेकिंग टेबल और इसके अंदर मैं अपने सारे बेकिंग के सप्लाईज रखती हूँ। तो इसके अंदर मेरी हैंड मिक्सर है और स्पैचुला है, मेजरिंग जार है और ये स्प्रिंकल्स की जार है। ये हैंड ब्लेंडर मेरी सबसे प्यारी है, इसके बिना तो मैं बिल्कुल काम नहीं कर सकती। और ये नीचे है मेरी केक मोल्ड्स और और भी नीचे है मिक्सिंग बाउल। तो वो थी मेरी बेकिंग स्टेशन। तो नेक्स्ट आपको दिखाती हूँ अपनी living room.
तो चलिए मेरे साथ। ये छोटा सा living room है जिसमें छोटी सी टीवी है। वैसे तो हॉलीडे होम में ज़्यादातर टीवी नहीं देखते हम, क्योंकि ज़्यादा आउटडोर एक्टिविटीज़ करते हैं, लेकिन जब स्किपर सो रही है तो मैं टीवी देख लेती हूँ। और अब मैं कुछ मैजिकल दिखाऊंगी आपको। ये टीवी यूनिट को ऐसे नीचे करूँगी तो ये बन जाएगा मेरी बेड। ये बन गई मेरी बेड। कैसे लगी दोस्तों मेरी बेड? अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक they दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। मुझे तो ये बेड पे बहुत आराम मिलती है और अच्छे से नींद आ जाती है। ओह, मुझे तो नींद आ रही है अभी। नहीं नहीं, चलिए अब मैं कैसे सो सकती हूँ। बेड तो देख लिया आपने, अब देखिए कुछ और भी मज़ेदार। ये मेरी बेड ऐसे उठाए तो ये बन जाएगा मेरी बाथरूम। यकीन नहीं होता ना आपको? ये है हमारी हॉलिडे होम की पूरी की पूरी बाथरूम। मुझे भी यकीन नहीं हुआ था जब नानी ने मुझे पहली बार दिखाई। <laughs> हाँ, थोड़ी फनी तो है। ये हो गया, तो अब मैं कुछ और भी ज्यादा मैजिकल दिखाऊंगी। पहले तो ये बेकिंग स्टेशन हटा दूं यहाँ से, और अब देखिए क्या करती हूँ मैं। ये मैंने किचन को ऐसे पकड़ी और इसे ऐसे घुमा दी। और टडा, ये बन गए स्किपर और स्टेसी की बेडरूम। उप्स, स्किपर अभी भी सो रही है, मैं भूल गई थी। <laughs> चलिए उठाते हैं उसे। स्किपर, ओ स्किपर, सुबह हो गई, उठो तो, उठो उठो। बार्बी के शूज पूरे मेरे हो गए। वाह, थैंक यू बार्बी। <laughs> ये नींद में बात कर रही है। ये ऊपर है स्टेसी की बेड। अभी तो वो हमारे मम्मी पापा के साथ है, लेकिन जब मेरे साथ होती है तो यहाँ पे आती है मेरे साथ। ये देखिए स्टेसी की छोटी सी टेप रिकॉर्डर। स्टेसी को बहुत प्यार है इससे और मुझे भी। बार्बी शोर बंद करो। ऊप्स, <laughs> सॉरी स्किपर। तो चलिए चलते हैं, अगली चीज दिखाऊंगी मैं आपको।
तो यहाँ पर है स्किपर और मेरे बैग्स, यूँ कहिए हॉलिडे बैग्स। सारे ज़रूरत की चीज़ें लाते हैं हम इसमें। और यहाँ पे ये शेल्फ के अंदर है चेल्सी की बेड। चेल्सी जब हमारे साथ आती है तो इसमें सोती है। तो वो थी पूरी की पूरी हाउस टूर दोस्तों। आपको मेरी हॉलिडे होम अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक दे दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब टाइम है आपको मेरी सरप्राइज दिखाने का। ये बेडरूम को वापस घुमा देते हैं ऐसे। ये हो गया। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ओवन के अंदर क्या है। ये रहा 5000 Subscribers की स्पेशल चॉकलेट केक। कैसी लगी सरप्राइज दोस्तों? अच्छी लगी तो एक लाइक दे दीजिएगा जरूर। इससे मैं अब बाहर निकालूंगी। वाह, ये तो बड़ी अच्छी आई है। मेरी तो मुंह में पानी आ रहा है इसको देख के। चलिए टेबल पे रखे इसे। मैं एक बार और अपने दिल से धन्यवाद कहना चाहती हूँ 5000 Subscribers के लिए। मुझे उम्मीद है कि आपके प्यार ऐसे ही बनाए रहे हम पे। एंड आई होप आपको मेरी सरप्राइज चॉकलेट केक अच्छी लगी। तुमने क्या चॉकलेट केक कही Barbie? <laughs> ये देखो स्किपर उठ गई चॉकलेट केक की बात सुन के। <laughs> अरे कैसे नहीं उठती, मुझे खाना है चॉकलेट केक, मुझे अभी खाना है। और Barbie तुम्हारी चॉकलेट केक्स तो सबसे अच्छे होते हैं। मेरे मुंह में पानी आ रहा है। स्किपर पहले तुम कल की अपनी गंदी प्लेट वॉश करके आ जाओ, फिर खा सकती हो केक। ओके? तुम ना Barbie. ओके ठीक है, मैं जा रही हूँ। हो गया साफ करना, अब तो खा सकती हूँ ना Barbie? अरे स्किपर पहले बाय तो बोलने दो मेरे दोस्तों को। Bye friends, I hope you like our cake. Cake पसंद आई तो प्लीज एक लाइक दे दीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। हाँ हाँ बाय फ्रेंड्स, बाय। चलो बाय हो गया, अब तो खा सकते हैं ना Barbie? हाँ हाँ स्किपर। <laughs> ये।